जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी। दोस्तों, एक नोटिफिकेशन काफ़ी वायरल हो रहा है, एक लेटर काफ़ी वायरल हो रहा है, जिसमें कांस्टेबल फायरमैन के पीईटी पीएसटी होने की डेट जो है वो बताई गई है कि अगस्त से लेकर के 10 अक्टूबर तक जो है वो उनकी पीएसटी ली जाएगी, पीईटी ली जाएगी 40 प्लस सेंटर्स के अंदर। दोस्तों, अब ये बात सामने आती है कि अगर सीआईएसएफ कांस्टेबल फायर की पीईटी पीएसटी करवाएगी तो क्या सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के रिटन एग्जाम के ऊपर इसका कोई इफेक्ट पड़ेगा? क्या cisf हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का जो एग्ज़ाम है वो सितंबर मंथ में हो पाएगा? तो दोस्तों, आज मैं यही क्लियर करने के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ कि सीआईएसएफ ने अपनी जो कांस्टेबल फायर की जो विंग है वो अलग रखी है और कांस्टेबल जो जीडी है वो अलग रखी है। ठीक है, जीडी का स्टाफ अलग रहता है, कांस्टेबल फायर का अलग रहता है, लेकिन रिक्रूटमेंट जो है दोस्तों वो सीआईएसएफ एक ही रिक्रूटमेंट सेंटर से करवाती है। सीआईएसएफ का जो रिक्रूटमेंट सेंटर है वो हर प्रकार की कैडर के लिए एक ही होता है, चाहे वो मिनिस्ट्रियल की रिक्रूटमेंट हो, चाहे वो कांस्टेबल की हो, चाहे वो फायर की रिक्रूटमेंट हो। तो दोस्तों, अब आपके हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का जो एग्ज़ाम है, जो रिटन एग्ज़ाम है, उसमें सिर्फ और सिर्फ जो है दो दिन लगेंगे रिटन एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने में, सीआईएसएफ को अपनी फोर्स लगाने में। बाकी जो तैयारी है दोस्तों वो बैकग्राउंड की तैयारी होती है, उसमें रिक्रूटमेंट जोनल टीम होती है वो काम करती है, और जो पीईटी पीएसटी करवानी होती है उसमें काफ़ी सारा स्टाफ जो है वो इंक्लूडेड रहता है। ठीक है, अब जो आपका रिटन एग्जाम करवाना है उसमें सिर्फ दो दिन ही ड्यूटी लगेगी आपके सीआईएसएफ पर्सनल्स की, तो वो भी जो आपका दिन होगा वो सैटरडे संडे का दिन होगा, दो दिन में आपका कंप्लीट पेपर ले लिया जाएगा। तो दोस्तों सीआईएसएफ जो है पीईटी पीएसटी जो है वो सैटरडे संडे को नहीं करवाती है, सेकंड सैटरडे संडे को कभी भी पीएसटी पीईटी नहीं करवाती है। रिटन एग्जाम आपका सेकंड सैटरडे संडे को ही होता है, गवर्नमेंट हॉलीडे वाले दिन। तो दोस्तों यहाँ से क्लियर होता है कि आपके CISF हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के रिटन एग्जाम के ऊपर कांस्टेबल फायर की पीईटी पीएसटी का कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। जिन लोगों ने वो नोटिफिकेशन देख के तैयारी करनी छोड़ दी, एक उम्मीद छोड़ दी कि पेपर जो है फिर से लेट होगा, तो दोस्तों पेपर लेट नहीं होगा। पेपर आपका ज़्यादातर उम्मीद है कि सितंबर के लास्ट में आपका CISF हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का पेपर कंडक्ट करवा लिया जाएगा। अगर सितंबर के लास्ट में नहीं हो पाता है, किसी वजह से कोई कमी रह जाती है, तो अक्टूबर के मंथ में वो कम्प्लीटली करवा लिया जाएगा दोस्तों। तो उसी हिसाब से आप अपनी तैयारी करो, और मैं तो आपसे यही कहूँगा कि आप किसी नोटिफिकेशन पे ध्यान मत दो, अपनी तैयारी पे फोकस रखो, क्योंकि आपको तीन साल हो गए हैं ऑलरेडी भर्ती डिले हुए। अगर अब भी आपका सिलेक्शन नहीं होता है और अगर आप ये कहते हो कि टाइम कम मिला था, पेपर का टाइम कम मिला था, पेपर ये लेट पता चला कि सर हमारा एक महीने बाद एग्ज़ाम होगा, ठीक है, तो दोस्तों ये बहाने नहीं चलेंगे, क्योंकि तीन साल हो गए हैं आपको। जिनका डॉक्यूमेंट में कोई कमी थी वो अपने डॉक्यूमेंट की कमी दूर करवा सकता था, करेक्शन करवा सकता था। जिसने मास्टर ग्रेजुएशन अपनी कंप्लीट नहीं की, काफ़ी सारे लोगों की ये दिक्कत रहती है कि जॉब लग जाते हैं, ग्रेजुएशन बीच में छूट जाती है, तो ग्रेजुएशन भी पूरी हो गई होती है अब तक, और अपनी तैयारी भी अच्छी तरीके से होगी, हो जानी चाहिए थी अभी तक, ठीक है। जिन्होंने नहीं की है वो भी तैयारी अपनी कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों हर संडे को मॉक टेस्ट लेने का मैंने प्लान किया हुआ है, जिसमें एक लास्ट संडे को हमने लिया भी था। तो सेकंड जो मॉक टेस्ट आपका कल, यानी कि संडे को, आ, कल डेट है चौदह तारीख, चौदह अगस्त दो हज़ार बाईस को आपका मॉक टेस्ट होगा। टाइम रहेगा आपका बारह बारह बजे से लेकर के दो बजे तक, दोपहर बारह बजे से लेकर के दो बजे तक। जो लोग बारह से दो के बीच में अटैम्प्ट करेंगे उन्हीं लोगों का जो रिजल्ट है वो आपके रिजल्ट लिस्ट में आएगा। जो लोग बारह से दो के बीच में अटैम्प्ट नहीं कर पाएंगे उनको मौका मिलेगा अटैम्प्ट करने का, वो कभी भी अटैम्प्ट कर सकते हैं। उनके लिए मैं कभी भी गूगल फॉर्म क्लोज़ नहीं करूँगा, ठीक है, क्योंकि ये एक फ्री सर्विस है, आप लोगों के वेलफेयर के लिए फ्री में बिल्कुल कर रहा हूँ। और दोस्तों काफ़ी मेहनत लगती है मॉक टेस्ट बनाने में, तो इसको वे, वेस्ट ना जाने दें, इसको अच्छे से अटैम्प्ट करें। दो घंटे का टाइम निकाल करके, चाहे वो कभी भी कर लेना। लिस्ट में नाम उन्हीं का आएगा जो बारह से दो के बीच में अटैम्प्ट करेंगे, उन्हीं की जो है मेरिट लिस्ट बनेगी। इस बार दोस्तों मैं कोशिश करूंगा कि आपकी कैटेगरी वाइज मेरिट लिस्ट बनाऊं, बनाऊं, ठीक है। तो अकेला हूँ, कोई टीम नहीं है, कोई कुछ नहीं है। अगर हल्की फुल्की कोई मिस्टेक हो भी जाती है तो उसको क्रिटिसाइज़ मत करना, उसको सिंपली टेक it easy, मतलब उसको बोलते हैं ना टेक it easy, बिल्कुल आराम से लेना उसको। मेन जो मेरा मोटिव है वो है आप लोगों की तैयारी करवाना, मॉक टेस्ट के थ्रू तैयारी करवाना। तो मॉक टेस्ट आपको बारह से दो के बीच में मिल जाएगा। मॉक टेस्ट का जो लिंक है दोस्तों वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और आपको टेलीग्राम चैनल में भी शेयर कर दिया जाएगा, तो वहाँ से भी आप अपनी अच्छे तरीके से तैयारी कर सकते हो। साथ ही दोस्तों आपसे एक अपील है, एक रिक्वेस्ट है कि पंद्रह अगस्त जो है आने वाला है परसों, आज ही जो है आप अपने फ्लैग जो हैं अपने घर के ऊपर फहराएं, अपने व्हीकल पे फहराएं, ऐसी जगह फहराएं जहाँ से आपके इंडियन फ्लैग, आपके नेशनल फ्लैग का सम्मान हो, ठीक है। केसरिया रंग सबसे ऊपर हो, सफ़ेद रंग बीच में हो और हरा रंग जो सबसे नीचे हो, ठीक है। सबको पता ही है, ये बात बताने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग अच्छे से तैयारी कर रहे हो, जिस चीज़ की आप तैयारी कर रहे हो, जिस सर्विस की आप तैयारी कर रहे हो, तो वहाँ तो तिरंगे का सम्मान बड़ी नॉर्मल सी बात है। सिविल जॉब अगर कोई कर रहा होगा तो वो ये कह सकता है कि मैं तिरंगा नहीं फहराऊंगा, पैसे लगते हैं, ये लगते हैं, सौ लगते हैं, लेकिन आप लोगों से ऐसी उम्मीद नहीं है। तिरंगा फहराएं, आपकी शान है, अपनी डीपी लगाएं, ठीक है। तिरंगे के साथ अपनी फ़ोटो जो है आप क्लिक करें और अपनी डीपी लगाएं, और तिरंगे के सम्मान में जो आपसे बनता है वो आप करिए, ये मेरी रिक्वेस्ट है आपसे। तो दोस्तों मिलते हैं फिर अगली वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तैयारी करते रहिए। जय हिंद दोस्तों।